उड़ीसा के समाज को तो मैं कहना ही चाहूंगा, खबरदार हो जाएं, सावधान हो जाएं। पानी सर के ऊपर से गुजर जाए उससे पहले ही संभल लेना चाहिए। जो समाज लव जिहाद पर विश्वास करता है, वहां लव नहीं है, ध्यान कर लेना, वहां केवल और केवल जिहाद है। आखिर जो हिंदू लड़कियों को फंसा कर ले जाते हैं, क्या हाल होता है उनका? या तो उनकी हत्या कर दी जाती है, या उनको वेश्यालय में बेच दिया जाता है, या वो आत्महत्या पर विवश हो जाती हैं। आपके पड़ोस में ही तो एक प्रदेश के अंदर एक लड़की ने पेट्रोल छिड़क कर आत्महत्या की थी, सिर्फ इसीलिए कि मुसलमान ने भगाकर उसके ऊपर असीम अत्याचार किए थे, सारे परिवार के लोग उसके साथ बलात्कार किया करते थे। ऐसी स्थिति हमारी बेटी के साथ न बने, इसके लिए मेरी अपील है आप सब लोगों से, इन जिहादियों से अपनी बच्चियों को बचाइए और बच्चियों को बताइए सर्वधर्म समभाव के चक्कर में ना पड़े। कोई सर्वधर्म समभाव नहीं होता, जहां जिहाद होगा वहां समभाव कैसा। इसलिए आप अपनी बच्चियों को बचाएं और उनको बताएं कि आप इनके चंगुल में ना फंसें। अपना धर्म सर्वश्रेष्ठ धर्म है, धर्म को बचाना, अपनी इज्जत को बचाना, परिवार की, समाज की इज्जत को बचाना और सुरक्षा के मामले में देश को बचाना, ये हमारी पहली जिम्मेदारी है। और सरकार को मजबूर करें कि वो इस विषय पर कानून बनाए। ये लव जिहाद शब्द हमारा नहीं है, ये लव जिहाद शब्द भी केरल हाई कोर्ट का दिया हुआ है और जहां से मैंने शुरू किया था, it is the most heinous sort of conversion, ये शब्द भी केरल हाई कोर्ट का ही है। आखिर क्या कारण है? ये प्रश्न दूसरे कोर्ट ने पूछा कि दोनों शादियों में केवल लड़की ही मुसलमान क्यों बनती है, लड़का हिंदू क्यों नहीं बनता? दूसरा सवाल, निकाह के बाद लड़कियां गायब क्यों हो जाती हैं, कहीं मिलती नहीं है, ट्रेस आउट नहीं होती हैं। तीसरा, इनको सपोर्ट कौन दे रहा है, क्यों दे रहा है? आखिरकार एक व्यक्ति ने जिसको पकड़ा गया था केरल के अंदर ही, उसने टेस्टमनी दी है अपनी, और उसमें गवाही में उसने कहा है मैंने 10 हिंदू लड़कियों को भगाया है और एक लड़की का 1 लाख रुपए मुझे मौलवी ने दिया है। पीएफआई की फंडिंग होती है, इसके सबूत सामने आ रहे हैं। ये आतंकवाद का भी एक बहुत बड़ा माध्यम है, राष्ट्रीय सुरक्षा का भी प्रश्न खड़ा होता है, इसलिए पूरा देश आज चिंतित है। दूसरा एक बात और देखिए आप, हिंदू लड़की को भगा कर ले जाएंगे, लेकिन कोई हिंदू लड़का अगर किसी मुस्लिम लड़की से दोस्ती भी कर ले, अरे दोस्ती नहीं होगी क्या साथ पढ़ते हुए? अभियान नहीं होता, लेकिन केवल दोस्ती हो रही है और उस दोस्ती के अंदर लड़के को जान से मार दिया जाता है। दिल्ली के राहुल का उदाहरण कैसे भूल सकते हैं? वल्लभगढ़ की निकिता को हम कैसे भूल सकते हैं, जिसने मुसलमान लड़के के साथ जाना इंकार कर दिया, उसको जान से मार दिया, सरेआम गोलियों से भून दिया।
ये मानवीयता नहीं है, ये वहशीपन है, ये दरिंदगी है जिसको कोई भी सभ्य समाज स्वीकार नहीं कर सकता और ये दरिंदगी किसी समाज, सभ्य समाज का हिस्सा भी नहीं हो सकती। ये प्रश्न चिन्ह है उनकी सभ्यता पर।